नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। कैसे हैं आप? उम्मीद है सभी अच्छे होंगे। देखो, आपको पता है कि वर्तमान में डॉक्यूमेंटेशन वगैरह चल रहा है एनपीएल किंग्सवे कैंप में। तो वहाँ पर मैं आप आज ही घर से आया हूँ तो एक भाई भी मिला मुझे रास्ते में बस में, और मैंने इंस्टाग्राम खोल के देखा दो दिन में, तो इंस्टाग्राम पर, इंस्टा पर लगभग सात से आठ जो स्टूडेंट है उनके क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, क्या क्वेश्चन पूछे गए? देखो, क्वेश्चन ये है कि जो सीजी केस वाले थे, जो सीजी केस वाली लिस्ट आई थी, ठीक है, जो जारी हुई थी पीडीएफ, उसमें बहुत सारे लड़कों के नाम हैं, बहुत सारे लड़कों के नाम नहीं हैं, ठीक है, कई लड़कियां हैं, ठीक है। इसमें क्या है, मैं सीधी सीधी बात टॉपिक पर आता हूँ। इसमें कुछ बच्चों के कुछ बच्चों के नाम नहीं आए हैं और उसमें जो रीजन दिया है कि no vacancy, no vacancy, no vacancy reason आया है। देखो इसमें क्या है, वो लड़का मुझे बस में मिला, उसने मुझे पूरा सिस्टम समझाया। सबसे पहले नो वैकेंसी उनका क्या है, इसमें भाई आपको पता है कि पॉइंट्स दिए जाते हैं, पॉइंट्स दिए जाते हैं, आप लोगों को पता है पॉइंट्स दिए जाते हैं कि यदि कोई घर में पहले से उसकी बहन है बिना शादीशुदा, मतलब अविवाहित बहन है, उसके अलग पॉइंट, मतलब जो भी घर की परिस्थिति होती है, जैसे यदि 10 साल सर्विस के बच्चे हैं तो उसके अलग से पॉइंट मिलते हैं, ठीक है। तो ऐसे करके पूरे पॉइंट्स ही दिए जाते हैं, ठीक है। तो उस भाई के क्या थे, उसके 36 पॉइंट्स थे, 36 पॉइंट्स थे, ठीक है, 36 पॉइंट थे। तो उसका जो सिलेक्शन नहीं हुआ था, बोल रहा था मैं एलजी साहब के यहाँ जा रहा हूँ। देखो अब मैं आपको बता दूं क्या करना था, इसमें क्या करना था आपका, जब आपने अप्लाई किया था, अप्लाई किया था तो उसमें अप्लाई करते समय में वो जो है प्रीफ्रेंस भरी जाती है, प्रीफ्रेंस भरी जाती है कि फर्स्ट प्रीफ्रेंस पर मैं जो है एक नंबर पर जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल को रखना चाहूंगा, दो नंबर पर टीपीओ को रखना चाहूंगा, तीन नंबर पर आपका आपका जो कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव को रखना चाहूंगा, और चार नंबर पर कांस्टेबल ड्राइवर को रखना चाहूंगा, और पांच नंबर पर और आपका एमटीएस को रखना चाहूंगा। इसमें मैं बताऊं, इसमें जिसके 10 पॉइंट्स तक है ना, 10 पॉइंट तक हैं, वो सभी बच्चे लिए गए हैं, सभी बच्चे लिए गए जिसके 10 पॉइंट तक हैं। लेकिन कुछ बच्चे जिनके 30, 40, 45 पॉइंट तक है, लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। उनका क्या कारण है सिलेक्शन नहीं हुआ है? उनका कारण क्या है, इसमें जो भरा जाना था, इसमें जो है, इसमें ये जो भरा जाना था, उन भाई साहब ने क्या किया है, उन्होंने सिर्फ एक भरा है। जैसे वो मिला था, वो बता रहा था कि मैंने सर सिर्फ कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव भरा था और 36 पॉइंट है, तो इसकी लिस्ट से मैं निकल गया, तो अगले वाले के कर नहीं सका हूं मैं। अच्छा, इसमें एक और दूसरी चीज है, इसमें एक और दूसरी चीज है, उसकी उम्र हो गई उनतीस साल, उनतीस साल उसकी उम्र हो गई, अब आगे से क्या है, इसमें तो भर नहीं पाएगा, उसकी ओवरेज हो जाएगी, ठीक है। उसने भाई, उस, वो भाई क्या कह रहा था, तो ठीक है इसमें भर नहीं पाएगा, तो उसके पास ऑप्शन दूसरा क्या बचता है, ऑप्शन बचता है या तो वो आगे दोबारा से अप्लाई करे ड्राइवर या एमटीएस के लिए, ठीक है। उसके इंतजार में क्या है, नेक्स्ट भर्ती का, नेक्स्ट भर्ती का इंतजार करता रहे, नेक्स्ट भर्ती का इंतजार करता रहे, और अगली भर्ती पता नहीं कब आई, ये भी तो है, अगली भर्ती कब आए, ठीक है। अच्छा, उसके बाद देखो दूसरा ऑप्शन इसके पास क्या है, आप सभी के पास जिनका जो नो वैकेंसी आया है, नो वैकेंसी आया है, उनके पास ऑप्शन क्या है। देखो एक तो मैंने अभी बता दिया, एक तो आपके पास यही ऑप्शन है कि आप नेक्स्ट जो वैकेंसी रहेगी, जिनकी उम्र है, नेक्स्ट वैकेंसी रहेगी उसका जो है उसके, उसका इंतजार करें, या फिर आप एलजी साहब के यहाँ, एलजी साहब के यहाँ अपील लगाएँ भाई, ठीक है, अपील लगाएँ। यदि एलजी साहब कर देते हैं, ठीक है, एलजी साहब कर देते हैं तो आपको सिलेक्शन हो जाएगा, सिलेक्शन मिल जाएगा। अच्छा, यहाँ पर एक चीज और है, यदि आपने एलजी साहब के यहाँ अपील लगा दी है तो भविष्य में आप दोबारा अप्लाई नहीं कर सकते। यदि आपने एलजी साहब के यहाँ पर अपील लगा दी है और आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, मान के चलो एक परसेंट, तो आप दोबारा कर अपील, दोबारा कर जो है अप्लाई नहीं कर सकते हो मेरे भाई। आई बस समझ में, दोबारा कर अप्लाई नहीं कर सकते हो आप, ठीक है। तो एलजी साहब, मैं बताऊं, एलजी साहब के यहाँ अपील कौन लगाए, जिनकी एज ओवरेज होने की कगार पर है, एवरेज होने की कगार पर है, वो एलजी साहब के यहाँ पर जाकर अपील दायर कर सकते हैं, ठीक है मेरे भाई, वो एलजी साहब के यहाँ पर अपील दायर कर सकते हैं भाई, ठीक है। बाकी जिनकी अभी एज बची है तो वो दोबारा नेक्स्ट वैकेंसी का वेट कर लें, ठीक है। और अगली बार से जो, अगली बार जो अप्लाई करें आप लोग, अगली जब बार जो आप, आप अप्लाई करें तो क्या है, वही वाला जो मैंने अभी बताया था कि प्रेफरेंस के हिसाब से डालें भाई, ठीक है। प्रेफरेंस के आप प्रेफरेंस के हिसाब से डालें कि जैसे आपने कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव में आप सेलेक्ट नहीं हुए तो अगली वैकेंसी में ड्राइवर और एमटीएस, एमटीएस के समेत भी डालें, ठीक है। दस दस पॉइंट वालों के भी जो है नाम लिस्ट में आए हैं, ठीक है। तो आपका ये बहुत बहुत लड़कों की ये चीज दिक्कत रही है, और ये दिक्कत क्यों रही है, क्योंकि हम लोग क्या है पूछते नहीं है किसी से, दूसरे सामने वाले से या किसी आस पड़ोसी से जो भी ऐसे सेलेक्ट हुआ है उससे पूछते नहीं है कि भाई क्या क्या, ठीक है, अपनी जो है दुनिया में खोए रहते हैं, ठीक है भाई। आप भी आपका कोई क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, कोई भी किसी प्रकार का सजेशन है तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर हमारी इंस्टाग्राम आईडी है थ्री नाइनटी नाइन, उस पर आप मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।